कि नमस्कार दोस्तों दूस्तों एक बार फिर से स्बाइट आपका हमारे चैनल में और आज हमारे पास एक जिंगर मोबायल है यह देखेज धिंगर और इस Soon आपको बताएंगे तो सबसे पहले हम आपको ओपन करके चेक कर आदेते हैं हमारा कौन सा मोडल है यह देखिए हमने इसका यह बैक कवर ओपन करते हैं यह देखिए दोस्तों हमने बैक कवर ओपन किया है हमने बैटरी रिमूव करी और यह देखिए हमारा मोडल है जी ओनी पी सेवन यह देखिए दोस्तों इसमें किस परकारज हम सॉफ्टर अपडेट करेंगे यह हम आज आपको बताएंगे देखिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हम हमारा आज कर और चलते हमारे कंप्यूटर स्क्रीन के उपर हमने बैटरी इंसेट कर दिया और यह बैक कवर हमने इंसेट कर दिया चलिए दोस्तों इसके लिए हम चलते हमारे कंप्यूटर स्क्रीन के उपर यह देखिए दोस्तों आगए हम हमारी computer screen के उपर और अब हम हमारे my computer में जाएंगे और हम उस software file पर जाएंगे जहांपर हमने जियोनी की software file रखिए है mobile software में आगए जियोनी mobile में आगए और यह देखिए हमारी यह जियोनी P7 की mobile की file है हम इसको पर double click करेंगे और इसको extract करेंगे हमारी desktop के उपर हमारे drag करेंगे desktop के उपर और यह हमारी file desktop के आ रही है हमें वेट करना है रही हमारी का जिएवर्ग प्रफ़का पर पाएंगे झाल कि जाएंगे जूँ चर्वाल की जड़ करेंगे प 시대 दो को फो बाएंगे जडवर्ट पवार्वर्व पर लूँग पर शाहां हमारी दोपचे जाएंगे निएर जाएंगे जगँगे फदिए प्रवार्ट प्रवाद कर दो भाद प्रवाद कर दो जो प्रवाद कि अबदा लाहा है प्रुटका है यह देखे दोस्तों हमारी एक्स्ट्रक्ट होने वाली है फाइल एक्स्ट्रक्ट हो चुकी है इसको हम क्लोज करते हैं अब इस फॉल्डर को उपन करेंगे जो हमारे एक्स्ट्रक्ट के एक्स्ट्रक्ट कि हमने डबल क्लिक करेंगे SP Flash Tool हम open करेंगे दोस्तो SP Flash Tool के उपर right click करेंगे run as administrator और open होने देंगे हमारा जैसे open हो जाएगा हम इस file को close कर देंगे हम इस sector file load करने है हमारी हम choose sector file पर click करेंगे और हमारी desktop पर हम हमारी जो हमने file drag की थी P7 के उसके उपर जाएंगे open करेंगे firmware को open करेंगे और यह देखिए हम इस sector file को select करेंगे हमारी sector file को select करेंगे और open करेंगे हमारी file load हो गई यह देखिए हमारी file load हो चुकी है दोस्तो अब हमें यहां से क्या करना होगा download only की जगह दोस्तो हमें firmware upgrade change करना होगा यह देखिए दोस्तो हमें यहां से डाउनलोड ओनले की जगह फरमवेयर अपग्रेड करना होगा यहां दोस्तों डाउनलोड की जगह में फरमवेयर अपग्रेड करना होगा और यहां पर डाउनलोड बटन पर क्लिक करना होगा हम जैसे डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे हमें हमारी USB को मोबाइ में set करने और हमारे volume down button को हमें प्रैसि करना होगा हुआ हैं यहां नां button को प्रैस किया जैसे हमने प्रैसिक यह सब्छाइब यह दे infinitely हैं यहां पर scanning complete हो चुकी है और अभी हमारे यहां पर स्कैनिंग चलेगी यह देखे हैं हमारे com9 यहाँ पर port detect करने लग गया और यह देखे हैं हमारी process स्टार्ट हो गई है और यह देखे हैं हमारे software process स्टार्ट हो चुकिया डाउन्लोडिंग flash 2% हो चुकिया 3 हो गई है 4 हो गई है हमें wait करना 100% होने तक अधे हमें कि ए अ precisa करने तकार के मिए यह बनाव हो बास कि और यह दिए भाज़ हो बास को पहीं है इना अपवा पुकिया एद़ार ज्या का आधे हैं हम कि उखे हैं है को घुकिया बिएसरा मिलेगी स्टार्ट हो गई है प्रास झाल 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 झाल